दिवाली, आज को दिन अपने आप में ही कहीं शुबता को समेटे हुए होता है लेकिन इस बार दिवाली पर कहीं ऐसे दुरलब संयोग बन रहे हैं जो इसकी शुबता में चार चांद लगा रहे हैं सदियो बाद आठ शुब योगों में 12 नवंबर को दिवाली मनाई जाएगी जोतिशों की माने तो रविवार यानि की दिवाली के दिन अमावस्या दो बचकर 30 मिनट से शुरू होगी प्रदोशकाल में लक्षमी पूजा की वक्त 5 राजयोग रहेंगे साथी आईश्मान, सौभाग्य और महालक्षमी योग भी बनेंगे इस तरहे 8 शुब योगों से इस बार की दिवाली सजी है जोतिशों की मताबिक शनी और अवी पुश्य योग के साथ अश्ट महायोग का ऐसा दुल्लब संयोग 700 साल में नहीं बना है जाहिर है जब इतने सारे संयोग बन रहे हो तो उसका फल भी उतना ही शुब होगा सुख समरिद्धी देने वाला होगा वेदिक पंचांग की मताबिक दिवाली पर गजकेस्री, उभयचरी, काहल, हर्ष और दुर्धा नाम के पांच राजयोग बन रहे हैं जिसमें गजकेस्री से सम्मान और लाव मिलता है तो हर्ष योग से धनलाब और संपत्ती का फल प्राप्थ होता है काहल योग से स्थिर्ता और सफलता आती है तो उभयचरी योग से आर्थिक खुशाली आती है दुर्धा योग शान्ती और शुबता देता है इस तरह सासो साल बाद बनने वाला महा संयोग महा फल देने वाला है खास्तोर पर कुछ राशियां तो माला माल होने वाली है चार राशियों की तो किस्मत चमकने वाली है मेश, मिथून, कन्या और मकर राशी पर तो मा दोनों हाथ खोल कर धन लुटाने वाली है सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की तो दिवाली पर बनने वाला पांच राजयोग इस राशी के बेहद लापकारी है इसके असर से आमदनी में जबरदस्त बढ़ोत्री होगी आए के नए-नए माध्यम बनेंगे करियर या रोजगार से संभंधित शुप समाचार प्राप्त होंगे ये समय विवाहिक और प्रेम संभंधों के लिए काफी अच्छा है लेकिन बहस करने से बचे इस राशी के जातकों को पुराने निवेश से जबरदस्त लाब मिलने वाला है जो लोग नया बिजनेस शुरू करना चाते हैं उनके लिए ये समय अच्छा है इस समय वो अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं शेर बाजार, सटा और लोटरी में अच्छे लाब के संकेत है साथी सारे पुराने कर्ज चुकाने के भी योग बन रहे हैं मिथु राशी के लिए दिवाली पर बन रहे पांच राजियोग काफी अनुकूल साबित होंगे प्रोपर्टी के लेंदेन में काफी जादा फायदा हो सकता है इस राशी के जातक वाहन और प्रोपर्टी खरी सकते हैं नौकरी पेशा लोगों को तरक्की के मौके मिलेंगे साथ ही कारोबार में अच्छी तरक्की देखने को मिलेगी आपके सम्मान में इजाफा होगा और आप जो भी योजनाएं बनाएंगे उसमें सफलता जरूर मिलेगी कन्या राशी के लिए ये राजियोग आर्थिक रूप से बेहत शुब साबित होगा आपको कामकाच में या कारोबार में लाब ही लाब होगा पुराने निवेश से बहुत लाब होने के संकेत है कोट कचरी के मामलों में जीत हासिल होगी और अगर आपका धन कहीं फसा हो तो ये समय आपके लिए बेहत अनुकूल है आपका फसा पैसा जल्द मिल जाएगा नौकरी पेशा लोगों को कारिस्थल पर कोई नई जमिदारी मिल सकती है मकर राशी के जातकों के लिए भी ये पांच राजयोग बेहत लाबदायक है आपकी सारी इच्छाओं की पूर्ती का समय आगया है आपको सभी कारियों में सफलता मिलने वाली है आपका मन प्रसन रहेगा नौकरी पेशा लोगों को अपने साथियों का सहयोग मिलेगा आए के सादनों में बढ़ोतरी होगी और कारोबार बढ़ने का यही समय सही है मान सम्मान और प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी अचानक कहीं से धन के आने के भी योग है कह सकते हैं कि 700 साल बाद पढ़ने वाला यह महा सहयोग इन चार जातकों के जीवन में नया बदलाव लेकर आएगा धन बरसाएगा और माल लक्षमी का वरदान दे कर जाएगा